हेलो असलाम लीकुर्स वलकम बैक तो मैं चानल विशिजवर्ट में आप सब करती हूं आप सब ठीक होंगे अज़का जो मेरा विलोग है उसमें आपको रहें इंट्रस्टिंग सी कहानी सुनाने वाले हैं जो के आज मेरी नज़रों से कुझे और मुझे बड़ी अच्छी लग्खी पता नहीं क्यों मुझे असा लगा के जैसे हना हमारे पाकिस्तान में वो सब कुछ हो रहा है जो के इस कहानी में प्यान किया गया है तो इस कहानी में बतायागिया थोड़ी सी फणीell भी थोड़ी सी हमारे लिए बड़ीली संब ग्मॉज भी I और उसमें से फूस सब कुछ है कि जसका मुझे लगता है कि मुझे प्रच किया तो आपको भी शायद हो जाए जो आपके साथ शेयर करने चाहिए तो चलिए जलते हैं, मैं आपको कहानी सुनाती हूँ कि कहानी है क्या असल में उस कहानी का जो नाम है ना मैं तो इसको देखी नाम दूँ कि अपने मुल्क की सिकुरिशन को देख के जो हमारे साबिक प्राइम मिनिस्टर थे इम्नान कान साब जो कि मुझे बहुत पसंद रहा है और मुझे नहीं बता कि आप लगए उसलेगे लेकिन मैं उनकी अदम इतमाद आने के बाद प्राइम मिनिस्チर सहाभ इमरान खान को अटा दिया गया उनके उनने अउपिस ने हटादिया क्या तो अदम में इन रहल कि कहले है और यहां फिर आ उसकहानी को閑ने अपने तरफ से क्या नाम देंगे चैनि म्जह बढ़ ज़ूर और मुझे ब पीट्यूू। जलें जी हम अपनी स्टॉरी को स्टार्ट करते हैं ये स्टॉरी है जी सलार बिन नसर साब में लिखी है वो इसमें कहते हैं कि मैजब तीन साल का था थट्ट्ट्टी हुई सर्दी में एक दिन दादाने स्कूल में दाफ लिखाना और वो उमर के 5 साल लिखवा दियाथ त्यूक्तारी स्कूलों में पहले अइसा हुआ करता था कि ना 5 साल से कम उमर के बच्चे को दाफल दिना उन्होंने भी यहाँ पर कुछ आसा इही बयान किया है कि कम उमर के बच्चे का दाफला मगू वा जबके मेरा यार जुम्ह गुल जो कि उनका एक लंगोटिया यार था और उनके गाउं में रहा करता था उनने लिखा के मेरा यार जुम्ह गुल अपनी मा के गिर वोद में बैठ दे चाय और हरा खेट ऊश्ता है मैं टाट पर बैठ कर सुबों से दूपहर तक अलिफ से अल्ला और बेज से बकरी का रागलापता और जुम्मा गुल गुले में मतलब के घलेल डाल कर निशानवाजी करता और गाउं के दरखतों पर परिंदे मारता और सारा टाइम यूनो मतलब के जिसे हम कहते हैं के रोड इंस्पेक्टर हुआ करता था हम सारा सारा दिन उस्ताद रहीम गुल की सूटियां अपनी पुष्ट पर खाते ताकि कल को मौशरे में एक मकाम बना सके और जो जुम्मा गुल साहब थे वो अपने बाप के कंदे पर बैठ कर गाउं के मेले लूटता रहा हम स्कूल से जुम्मा गुल की तरफ देखते तो दिल का हाल जैसे जानकर अम्मा बोलती बेटा तुम एक दिन बड़े अफसर बनोगे और जुम्मा गुल जैसे लोग तुम्हारे गुला होंगे नौक कर वनेगे तो वो साहब लिखते हैं जी स्कूल से कॉलिज और कॉलिज चे उनिवर कोस्टर हटा कर कंदे पर क्लैशन कॉफ रखनी शुरू कर दी फिर हमने पीछे कभी मुड कर नहीं देखा कि कहां जुम्मा गुल और कहां मैं हम बकॉल अम्मा के के वाकी अफसर बन गे और गाउंसे अपना नाता भी तोड़ गया अपनी अफसरी शहरी बीवी और बच्च कि उन्हें ने कहा था कि ये बात उनकी जो कहते है कि दिल के दर्वासे पर दस्तक दे कर बचैन कर देती है कि जुम्मा गुल तुम्हारा नौकर बनेगा शायद अम्मा जो थी उनकी ये बात से ज्यादा ये खुद ही एक खायश थी मेरी एक खायश थी सलार बिन साहब कहते है कि जुमा गुल मेरा नोकर बेने क्योंके मैरे जिन्दगी के आदा अरसा मतलब के पढ़ाईयों मेरे ये सब कुर करके गुजार दिया जो कि जुमा कान ने तो बस गाउं में लोफर पन करके गुजारा है और फिर मैं कैम्बरिज में पढ़ने और अपने बच्चों को हर वक्त यनी राग अलागते ही सलारविन साब यहां पर मजीद कहते हैं कि और फिर मैं कैमरेज में पढ़ने अपने बच्चों को हर वक्त यही राख सुनाने लगा के बेटा मेरी तरह बनो जुमागुल मत बनो मेरे बच्चे अब मुझसे ही पूछते हैं कि पापा हो इस जुमागुल और फिर जब मेरा हमेशा से जवाब यही होता कि मेरा नौकर क्युक्कि सलारविन साब की अमने उन्हें कहा था कि जुमागुल तुम्हारा नौकर बनेगा इस जैसे लोग तुम्हारे नौकर होते हैं सालोबाद गाउं जाना हुआ बीवी बच्चे साथ थे गाउं भी फैल कर जैसे छोटा सब शहर बन चुका था काफी लोग अब मेरे लिए अचनबी थे एक दिन पेगाम आया कि जुमागुल नामी बंदे ने एहल खाना समेथ दावत पर बुलाया है जो कि सिलार बिन साब के लिए बहुत हिरान कुन बात थी उन्हों लिखा के मेरे अंदर एक कमीनगी सी आगई एक कमीनी सी खुशी अंदर मेरे उबरी के जुमागुल को दिखाऊंगा के पढ़ाई लिखाई उस्ताद रहीम दादा की सोटी और मुझे कहां से कहां तक पहुंचा दिया है और वो सदा का लुचा लफंगा आज भी दो वक्की रोटी के लिए मर रहा है बेगम को तकीद की के पांच हजार उसकी बीवी को थमाते ना रात को अपनी चार सौ हजार सी सी गाड़ी में बैठकर जुमागल के पहुंचे उन्हां तो उन्होंने देखा कि जैसे वो सुनाते में आके सकते में आके आप यहां पर कहते हैं कि मेरी बीवी और बच्चे मूँ खोले हैरानगी से बंगले को देख रहे थे और वो जुमागल बता रहा था कि अम्मा की दुआँ से आसदान बन गया है जैसे ही कुछ हमारा मुलक का भी हाल है जैसा कि मैंने आपको शुरू में बताया था कि अदा में अदमाद आप इसको कहले जुमागल की तरक्कियां कहले या पिर आप आज कल देख लें कि अनपर लोग कहां से कहां पहुँच गए कि जब भी अदम इतमाद की हवा चलती है वो 40-50 करोड लोग बना ही लेते हैं अचानक मेरे बेटे ने भी अंगरेजी में मुझे पूछा कि मेरे बाबा ये वही जुमागल है जो आपका नौकर बन रहा था मेरी खमोशी पर छोटे वाले बेटे ने अंगरेजी में कहा बाबा मैं भी जुमागल बनूगा जो के आज हमारे सियासदान बन चुके हैं और इन जैसे जुमागल जो के हमारे सियासदान इंपोर्डिट टोला ये सब ये जुमागल ही है जो के एक पड़े लिडर को आने नहीं दे रहे क्योंकि उन्हें डर लग गया है कि शायद उनकी जैदा दें बगएरा अब आएंदा उनकी नसलों के लिए नहीं बन पाएंगी अत्ता के वैसे तो सोचा जाए कि ये लोग इतना कुछ घमा चुके हैं कि इनकी आने वाली दस नसले भी बैट कर खाएंगी ज कि अची मोजए ऐची बहुत लिए